जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। आज का उपाय बहुत ही खास है, बहुत ही अचूक है, इसलिए तीस साल के बाद ऐसा दुर्लभ संयोग बन पा रहा है। महाशिवरात्रि के दिन प्रदोष व्रत है और साथ में शनि प्रदोष है, तो इस दिन आप छोटे छोटे से अचूक से उपाय जरूर करें। आपके जीवन में अगर इस तरह की कोई भी समस्याएं चल रही हैं, घर में आर्थिक तंगी बहुत ज्यादा है, माता लक्ष्मी का स्थिरवास नहीं है, मांगलिक कार्य सारे रुक चुके हैं, बच्चों के विवाह में अड़चने बाधाएं आ रही हैं, अच्छी नौकरी नहीं मिल पा रही या नौकरी मिल भी गई तो प्रमोशन नहीं हो पा रहे, इस तरह की कोई भी अगर समस्या है आपके घर में तो आप इस शिवरात्रि के दिन जरूर ये अचूक सा उपाय करें। इस दिन आपको करना क्या है, खास तौर से कि घर की अगर महिला करना चाहती है तो वो भी कर सकती है, माँ करना चाहती है बच्चों के विवाह की अड़चनों को दूर करने के लिए तो जरूर करें, अगर बच्चे स्वयं करना चाहते हैं अपनी परेशानियों को दूर करने के लिए तो कर सकते हैं, या घर का मुखिया भी इस उपाय को कर सकता है। कैसी भी समस्या है तो इस दिन आप महाशिवरात्रि के पावन त्योहार पे जरूर ये उपाय करें। बहुत सरल, बहुत आसान ही। सुबह उठ जाइए, स्नान आदि करने के बाद आपने काले रंग के वस्त्र नहीं धारण करने हैं। आप हल्के गुलाबी, पीले या लाल रंग के वस्त्र इस दिन पहने, काले रंग के वस्त्र ना पहने। अब आपको चाहिए, जैसे कि भगवान शिव को भांग, धतूरा, बेलपत्र सब अर्पण किया जाता है। आप सारी चीजें ले आइए आपकी क्षमता अनुसार। आपको चाहिए 21 बेलपत्र, जो आज मैं उपाय बताने जा रही हूँ, 21 बेलपत्र का और 21 ही पीपल के पत्ते का। जैसे कि शनि पर दोष है तो शनि देव को भी प्रसन्न करना है, तो आपने ये दोनों पत्ते 21-21 लेने हैं। अगर आपको 21 बेलपत्र नहीं मिल पा रहे हैं तो मंदिर में काफी पत्ते चढ़ाए हुए होंगे, आप वहां से भी उठा सकते हैं और उन्हें गंगा जल से साफ करने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई भी बुराई नहीं है। तो आपको 21 बेलपत्र चाहिए और 21 ही आपको पीपल के पत्ते चाहिए। आपको चाहिए सफेद चंदन। सफेद चंदन में आपने करना क्या है, गंगा जल मिलाइए, पेस्ट बना लीजिए। उसकी सहायता से आपने बेलपत्र पे ओम लिखना है और पीपल के पत्ते पे भी ओम लिखना है। और आपको मैं जिस जल से अभिषेक बता रही हूँ उस तरह से आप जल बना लीजिए। आपको एक लोटा जल चाहिए और उसमें थोड़ा ही सी कुछ बूंदे गंगा जल की जरूर डालें, साथ में कच्चा दूध मिलाएं, काला तिल और अक्षत मिला लीजिए। इस दिन भगवान शिव को काला तिल चढ़ाना ना भूलें, इसलिए कि शनि पर दोष है तो साथ में शनि देव को भी प्रसन्न करना है। काला तिल आपने जरूर से जरूर भगवान शिव को चढ़ाना है। अगर आपकी कुंडली में पितृ दोष है, घर में पितृ दोष है या कुंडली में शनि दोष चल रहा है तो भगवान शिव को काला तिल जरूर अर्पण करना चाहिए। तो इस दिन तो खास तौर से आपने भगवान शिव को काला तिल अर्पण करना है। तो आप इस जल को तैयार कर लीजिए, इस जल से यह भगवान शिव का आप अभिषेक कीजिए। उसके बाद आपने सारी चीजें जो भी भांग धतूरा आपने लिया, फूल माला लिए, वो आप भगवान शिव को अर्पण कीजिए। करने के बाद आपको जो मैंने 21 बेलपत्र बोले हैं और साथ में 21 ही आपको पीपल के पत्ते चाहिए। आपने एक एक पत्ता भगवान शिव को अर्पण करते जाना है, अपनी मनोकामना को बोलते जाना है।
अगर आपके घर में आर्थिक तंगी बहुत ज़्यादा है, उस समस्या को दूर करना चाहते हैं, व्यापार में वृद्धि नहीं हो पा रही है, कारोबार में बिल्कुल बरकत नहीं है, घर में सुख समृद्धि नहीं है, कलह बहुत ज़्यादा है, या बच्चों के विवाह में अड़चने बाधाएं रुकावटें बहुत ज़्यादा आ रही हैं, कोई भी चीज़ या नौकरी नहीं मिल पा रही है, जॉब पे प्रमोशन नहीं, कुछ भी कैसी भी समस्या या आपकी कोई मनोकामना जो काफ़ी लंबे समय से रुकी है, पूरी नहीं हो पा रही है, उसके लिए आप ये उपाय करें। जो भी आप सोच के ये उपाय करने जा रहे हैं वो भगवान शिव को आप एक एक बेलपत्र और एक एक पीपल का पत्ता अर्पण करते जाएं और अपनी मनोकामना को बोलते जाएं। अर्पण करने के बाद आप ज्योत जरूर प्रज्वलित करेंगे, शुद्ध देसी घी का एक दीपक जलाएंगे और वहीं बैठ के आप 108 बार भगवान शिव का ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करेंगे। जाप करने के बाद आप ने वहां से एक पीपल का पत्ता और एक बेलपत्र उठा के घर लेकर आना है। उठा के घर लेकर आएंगे, फिर आप लाल या पीले रंग के कपड़ा लेंगे, छोटा सा चाहिए आपको, सूती कपड़ा साफ सुथरा होना चाहिए, उसके अंदर आप इसे बांध लीजिए। अगर आप अपने घर की आर्थिक तंगी को दूर करना चाहते हैं या व्यापार में वृद्धि चाहते हैं तो इसे आप इस पोटली को धन रखने के स्थान पर रख दीजिए, चाहे आप अपने दुकान में भी रख सकते हैं, अपने गले में। और अगर आप ये उपाय बच्चे की shigrh vivah के लिए कर रहे हैं तो आपने इस पोटली को बच्चे की अलमारी में रख देना है। तो आप ये उपाय करके देखिए और 21 दिन के बाद आप इसे निकाल के किसी भी बहते पानी में जल प्रवाहित कर सकते हैं। पानी बहता हुआ होना चाहिए, गंदा ना हो, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। या अगर आपके आसपास कोई नदी नहर नहीं है तो आप इसे ले जाके किसी भी पीपल के वृक्ष की जड़ के पास भी रख सकते हैं। तो आप ये उपाय करके देखिए, जिस भी मनोकामना को सोच के आप ये उपाय करें, आपकी मनोकामना भगवान शिव जरूर पूर्ण करेंगे। और कुंडली में अगर पितृ दोष या शनि दोष चल रहा है तो वो भी दूर हो जाएगा। तो इस दिन, इस शिवरात्रि पे आप ये अचूक उपाय जरूर करें, भगवान शिव आपकी हर समस्या को दूर करेंगे। अब मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आऊंगी इसी तरह के बहुत ही छोटे से अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा।